किसी स्पेयर को काटना है लस्टेंटर में इसको फार्फाइंटर बोल जेते हैं मालनों मुझे इसके किस सेडिया को इस शेप में काटना है तो आपके पास मैश में आता है बूलियन, बूलियन में आते हैं तीन कमांड्स यूनियन पोर जोड़ना, इप्रेंस पोर एक में से दूसरे को घटाना, थर्ड वन पोर ओवरले, जहां पे भी एक दूसरे को ओपर ओवरलैप होगा, वही एरिया बचेगा तो दोनों को सेलेक्ट करो, यूनियन, जुड़ गया, इप्रेंस भट गया, इंटरसेक्शन, ओवरलैप बच गया, तो आप कभी भी यहां से भी चेंज कर सकते हो, जैसे आपको, क्रिश्चिल बॉल बनानी है, और वो भी डाइगो, जाने चाहिए, उसके सारे सेग्मेंट, तो आपको क्या करना है, सारे वर्टेशिस को सेलेक्ट करना, आता है वेवल, वेवल में विल्ट को पूरा कर देना, पूरा, ठीक है, अब पूरा करने के बाद, इसके जो वर्टेक्स है, यह न वैल्ड नहीं है, अलग लग है, तो आपको क्या करना है, सारे वर्टेक्स सेलेक्ट करके, सिंपल हिट ओन, वैल्ड, वैल्ड से क्या होगा, सारे वर्टेक्स वैल्ड हो जाएगे, सारे वर्टेक्स वैल्ड होने के बाद, इन पॉलिगन्स को आप एक्स्टूर करवा सकते, अगर आपको सारे वर्टेक्स अलग लग एक्स्टूर करवा दें, यहाँ पर है, आपको कोई चॉकलेट बनानी है, इसमें आप साइग्मेंट ले लो, आप उपर के सारे वर्टेक्स वो सारे पॉलिगन्स एक्स्टूर कर रहे हो, एक्स्टूर के अनदर है, उपर के तरफ टीचना और छोटा भी कर रहे हो, पर अभी सब इकठे हो रहे हैं, तो यहाँ पर एक टीप पेस्ट तुगैधर ओन, और अँट कर दोगे तो यहाँ अलग अलग हो जाएंगे, और एक्समें नाम चेहले हो, इसको रखता है एक्समें, अध्यक्ट रिभल यहाँ पर वर्टेक्स को चेमपर कर तो, आप अब यह जी किसी प्लेन पर करते हैं तेगनल करके अब ने प्लेन में सेग्मेंट बढ़ा दिये और इसके सारे वटाइस इसको कर दिया अब देडल है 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 यहां से राइड में आता है इंपूट्स के दरी दोनों को इकठा सलेक्ट करके मिडिल माउस टूल से घटा बढ़ा सकते हैं अब बैवल करा सकते हैं अब बैवल की आप वैल्ली बढ़ा अब सब को फिर वैल्ली कर दूं इस अब अलग लगे अब अब बढ़ा सकते हैं अब बाद वैल्ली कर दूं डूं ट्यों अब च्टाईड सप्प्ट ट्यों एंप लगे लेख राटा आप लेगी कि कि यह करने के बाद आप इसके सारे वर्टेक्स ही टॉन वैल्ड इसको क्या हुआ सेग्मेंट सीधे थे और अब क्या हो गए डैगनल हो गए कैसे फिर बता रहा हूं अगर आपके सारे सेग्मेंट सीधे हो और आपको टैगनल करना हो तो क्या करना वर्टेक्स मोड में सारे वर्टेक्स सेलेट करना विटोन वैल्ड और यहां से वैल्यू आपको बड़ा बड़ा के देखनी पड़ेगी कि किस में वर्टेक्स वर्टेक्स के पास आ रहा है वर्टेक्स वर्टेक्स के पास आगया पर वैल्ड नहीं है अब यह अलग अलग है तो आपको क्या करना है सारे वर्टेक्स सेलेट करो यह एक एक करके करो सारे करो के बैस्ट है इकठे हो जाएंगे कि टॉन वैल्ड को यह बोलते हैं मर्ज आप देखो यह न वैल्ड हो चुका है अब आप इसके सारे गन सारे पोलिगंस को एक स्टूड करो कि फिस टुगेद्र आउप करके कि प्रोटा कर दो कि समझ आया है तो टाइग नली टाइल्स बन गई आपके कि प्रेस करोगे वह सॉफ्टली टिखेगा होती है न ऐसी टाइल्स क्रिस्टल बॉल भी बना सकते हैं अगर आपको क्रिस्टल बॉल बनाने इसके प्रूप तो आप इसके सारे वर्टेंस को प्रेवल करा दो और प्रेवल की आपको एक वैल्डियू देखने पड़ेगी इसमें कम ओवर्लैप फाइब में नियर बाउट वह सही आ रहा है 5 में ठीक आ रहा है अपर इसको कर दो हिट ओन वैल्ड फिर सारे पोलीगन सापी कठे एक सूड़ कर दो कीप पेज तो गैदर आप कर दो कि इसकी बॉल बन गया अब इसी चीज़ से हम टायर बनाते कायर बनाने के लिए देखो क्या दना कि पीछ वाले पोलीगन मारतो देली आपके पास क्या आगया इस प्लेन आगया बनाने के लिए ऐसे पेट गया आपके लिए आप के लिए अपके लिए अपके लिए श्याविघा अव्याम आगया एक्टर्चूड़ कर दो नो को लाटना एक्पिक कर लिए औफ लिए खरवीचल़ प्रिको मैंने क्या किया यहां पर मैं दा रहा हूं सेग्मेंट इस नहीं जी होता है एक बड़ी उसके उसके मद जी प्रस्काइब इसके अंदर न इतने बड़े नहीं होते जो निशान होते हैं यहां पर आता है इसे क्या हो रहे हैं आपके सेग्मेंट डबल हो रहे हैं डबल होने की कारण ही जो चोटे हो रहे हैं मैंने क्या किया इंदर तीन सेग्मेंट डाले और इससलेंडर को मार दिया स्मूथ अब आप क्या करो अल्टरनेट लूप को सेलेट करो अल्टरनेट लूप को सेलेट करो और रोटेट करवाद थोड़ा थोड़ा समझाया अब आप इस पोलिगन को सेलेट कर सकते हो और एक्स्टूड कर सकते हो चोटा करके रहे हैं कि अब टायर बन गया कोई डाउट किसी को नहीं नहीं प्रेस्ट करने पाएगा ना कि मूट हो गया था और एक्स्टूड करके पर शापी होगा ना मुट करना नहीं कोई डाउट यहां तक अब एक और टूल बता रहा हूं इसके बीच में में एक सेग्मेंट डाला, मैं चाता हूं इस एरिया को राउंड करवाना तो बीच में सेगमेंन डाला यह वाला पखडर और श्थ के साथ एज मोंड में क्या किया यहां पर بल्ट मॉड में दा सकते हो और यहां पर यहां कि रुप किया किया वैज में आप इस वैज के एंगल भी बढ़ा सकते हैं पिर पता रहा हूं मैंने डाला एक एज उस एज को परफेक्टली पीज में डालोगे तो सर्कल भी परफेक्टली आएगा फेज पकड़ा अपने मुल्टी मोड में जाओगे एज और फेज दो लोगो और क्लिक ओन वेज और इसका एंगल बढ़ा गो 180 कर दो हां बढ़ जाएगा उसके सेग्मेंट भी बढ़ा सकते हैं स्मूवस दनने कि आपकी सी भी सी भी चीज को आप गोल भी दो जाओगा समझ आया 002 model नमर नट कल दो सब 017 002 002 किते हो गएं 005 5 हो गएं पांच के बगे NatGS में तो यांटेन नहीं है नी याद रखना अट्बबना